दोस्तों, बहुत बार आपके साथ भी ये ज़रूर होता है होगा, जब भी आप इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक में अपना mobile banking को लॉगिन करने की कोशिश करते हैं तो बहुत बार आप अपना क्या है पिन नंबर भूल जाते हैं ताकि आप अपने mobile banking को जो है लॉगिन कर सकें। लेकिन यार जब भी हम इसको लॉगिन करते हैं ना तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है और पासवर्ड भूल जाते हैं। और जब भी आप बार बार यहाँ पर लॉगिन करने की कोशिश करते हो तो आपका अकाउंट लॉगिन नहीं हो पाता है। उसके बाद आप सोचते हो कि मैं कैसे इसको लॉगिन करूँ, तो यहाँ पर आपको दिखता है यहाँ पर forgot पिन। और जैसे दोस्तों आप यहाँ पर forgot पिन पर क्लिक करते हो उसके बाद आपके सामने इस तरीके से आता है ऑप्शंस, तो आप इसको ओके कर लेते हो। लेकिन यहाँ पर प्रॉब्लम तब आती है जब यहाँ पर अकाउंट नंबर पूछा जाता है और कस्टमर आईडी यहाँ पर पूछा जाता है, तो ये चीज़ हमें नहीं पता होती है। तो दोस्तों कैसे हम आसानी से इसको लॉगिन कर सकते हैं, इस वीडियो में हम यही सीखने वाले हैं। वीडियो को पूरा देखिएगा तभी आप समझ पाएंगे। हेलो दोस्तों, मेरा नाम नवीन है और आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Humsafar tech में। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस करना ताकि आपको हमारी तरफ से ऐसे इंटरेस्टिंग और नॉलेजफुल वीडियो का अपडेट मिले सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों चलते हैं डायरेक्ट अपने फ़ोन पर और आपको बताते हैं कैसे आपको अपना आईपीपीबी यानी कि इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक का mobile banking को इजीली लॉगिन करना है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों आप यहाँ पर देख पाएंगे हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन के ऊपर। अब आपको यहाँ पर सबसे पहले अपने फ़ोन पर आईपीपीबी mobile banking application को ओपन करना होगा। और दोस्तों जब आप यहाँ पर जो है अपना पिन भूल जाते हैं, एम पिन, ठीक है, उसके बाद आपको क्या करना है, आपको सिंपल सा एक काम करना है। आपको यहाँ पर नीचे forgot एम पिन का दिख रहा है, आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों देखिएगा यहाँ पर लिखा हुआ है do you want to register again, तो आप ओके करेंगे। और जैसे आप ओके करते हैं, अब दोस्तों यहाँ पर देखिएगा आपको सबसे पहले अपना अकाउंट नंबर टाइप करना होगा, कस्टमर आईडी टाइप करना होगा, अपना डेट ऑफ बर्थ टाइप करना होगा और अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर को टाइप करना होगा। लेकिन यार kya hota hai कि अभी यहाँ पर जो है कोई भी ऐसा तरीका नहीं है कि आप अपना अकाउंट नंबर और कस्टमर आईडी इजीली जान पाओ। या तो आप सबसे पहला तरीका दोस्तों ये है जो सभी लोग यूज़ करते हैं कि आप जो है इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक का जो कस्टमर केयर नंबर है one double five two double nine and second वाला नंबर है one eight double zero one eight zero seven nine eight zero, यहाँ पर कॉल करके आप यहाँ से अपना अकाउंट नंबर और कस्टमर आईडी ले सकते हैं। लेकिन इससे भी आसान तरीका ये है कि आप सबसे पहले अपना ईमेल आईडी को ओपन कीजिए। यहाँ पर आप देख पाएंगे हमारे पास हमारा ईमेल आईडी का ये वाला जो, जो है एप्लीकेशन है, हम इसको ओपन कर लेते हैं। अब जब आप यहाँ पर अपने ईमेल आईडी को ओपन करेंगे दोस्तों, अब यहाँ पर आपको सर्च करना है आईपीपीबी आपको लिखना होगा और जैसे आप यहाँ पर सर्च करेंगे, अब दोस्तों यहाँ पर देखिएगा आपका bank हर महीने आपको स्टेटमेंट भेजता है मेल पर। आप देखिएगा कुछ इस तरीके से, आप देखिएगा हर महीने आपको स्टेटमेंट आती है bank से ऑटोमेटिकली। तो आप सबसे पहले इसको ओपन करेंगे। ओपन करते दोस्तों जैसे आप यहाँ पर ओपन करेंगे, अब आप यहाँ पर देखिएगा आपको सबसे लास्ट में जाना होगा और यहाँ पर आप देख पाएंगे यहाँ पर आपको इस तरीके का एक पीडीएफ का अटैचमेंट milega. आपको सबसे पहले इसको ओपन करना होगा, लेकिन दोस्तों ये ओपन नहीं हो पाएगा। यहाँ पर आपको एक सिक्योरिटी पासवर्ड डालना होगा और सिक्योरिटी पासवर्ड क्या रहेगा दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ पर एग्जाम्पल भी बताया गया है। एग्जाम्पल मान के चलो कि आपका नाम श्याम गुप्ता है और आपका डेट ऑफ बर्थ है 10 अगस्त सन उन्नीस सौ नवासी, तो आपका जो पासवर्ड रहेगा वो रहेगा श्याम दस जीरो एट और एटी नाइन, यानी कि आपको अपने जो है आपको पासवर्ड लगाना होगा। यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके से आपको अपना पासवर्ड बताना होगा इनको। चलिए हम इसको यहाँ पर नीचे आएंगे। अब हम यहाँ पर इसके ऊपर क्लिक करेंगे जो अटैचमेंट है, और जैसे हम क्लिक करेंगे अब यहाँ पर देखिएगा आपके इंटरनेट ऑन रहना चाहिए तभी ये वर्क करेगा। अब आपको यहाँ पर अपना पासवर्ड डालना होगा। चलिए हम यहाँ पर अपना पासवर्ड डाल के इसको ओपन कर लेते हैं। अब दोस्तों पासवर्ड डालने के बाद जैसे आप ओपन करेंगे, अब आप यहाँ पर देख पाएंगे आपकी सारे के सारे details आ जाएंगी। चलिए हम इसको थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख पाएंगे, ध्यान से देखिएगा कि यहाँ पर आपको इस तरीके से आपका नाम आ जाएगा ऊपर स्टेटमेंट पर, यहाँ पर देख सकते हैं आप। और साथ ही साथ में आपको यहाँ पर आपका जो है कस्टमर आईडी और आपका अकाउंट नंबर यहाँ पर दिख जाएगा बहुत इजी तरीके से। बस आपको अब इसको अपनी कॉपी पर एक नोट कर लेना है या कहीं भी लिख लेंगे। अब आपको एक काम करना है, अब आपको दोबारा से एप्लीकेशन के अंदर जाना है। अब आपको सबसे पहले यहाँ पर अपना अकाउंट नंबर जो आपने वहाँ से लिखा था यहाँ पर डालना है, कस्टमर आईडी डालनी है और डेट ऑफ बर्थ तो आपको मालूम होगा ही, आपके आधार कार्ड पर लिखा होगा, मोबाइल नंबर आपको मालूम होगा। उसके बाद आपको नीचे से इसको रजिस्टर पर क्लिक करना होगा। अब दोस्तों जैसे आप यहाँ पर रजिस्टर पर क्लिक करेंगे, अब आप यहाँ पर देखिएगा अब आपके सामने एक नया पेज खुलकर आएगा। अब आपको यहाँ पर अपना नया पिन नंबर डालना होगा और उसी पिन नंबर को आपको यहाँ पर टाइप करना होगा जो आपने ऊपर बनाया है। उसके बाद आपको नीचे से यहाँ पर सेट एम पिन करना होगा। चलिए हम यहाँ पर अपना न्यू एम पिन बना लेते हैं। अब दोस्तों हमने यहाँ पर अपना नया पिन बना लिया है। अब हम इसको सेट एम पिन पर क्लिक करते हैं और जैसे आप क्लिक करोगे अब आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर bank की तरफ से एक ओटीपी आएगा वेरिफिकेशन के लिए, यानी कि वन टाइम पासवर्ड, और उस वन टाइम पासवर्ड को आप यहाँ पर फिल कर लेंगे। चलिए हम यहाँ पर जो है अपना वन टाइम पासवर्ड हमारे पास आ चुका है seven double one nine five one. अब हमने यहाँ पर फिल किया, ऑटोमेटिकली यहाँ पर देखिएगा हमारा इजीली सक्सेसफुल जो है पासवर्ड हो चुका है। चलिए हम इसको लॉगिन करके आपको दिखा देते हैं। अब यहाँ पर हम अपना नया वाला पिन नंबर डालेंगे। पिन नंबर डालते ही दोस्तों अब आप यहाँ पर देखिएगा हमारा यहाँ पर अकाउंट लॉगिन हो जाएगा और इस तरीके से आप बहुत इजीली अपने अकाउंट को इस तरीके से लॉगिन कर सकते हैं।
आई होप दोस्तों आप समझ गए होंगे कैसे आपको अपने indian post payment bank की मोबाइल एप्लीकेशन को लॉगिन करना है। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो, वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों को इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। दोस्तों अगर आपका कोई सवाल है, क्वेश्चन है या फिर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे कमेंट कर देना, मैं टाइम टू टाइम आपको उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगा। तो चलिए दोस्तों जल्दी मिलते हैं कुछ इंटरेस्टिंग और नए वीडियो के साथ में। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखिएगा। सो थैंक you, bye bye दोस्तों।